मसकार दोस्तों नागिन सीजन 6 से एक बड़ी अपडेट सामने निकल कर आ रही है जी हाँ तेजस्वी पिरकास और उनकी सहपाटी कलाकार महक चैल के बीच में सब कुछ ठीक है लेकिन आखरकार एक तक कपूर और तेजस्वी पिरकास के बीच में क्यों सबसे बड़ी चैनल को सस्क्राइब कीजिए क्योंकि हम बात करने जा रहे हैं तेजस्वी पिरकास और एक तक कपूर के इसी प्रोजक्ट नागिन सीजन 6 पर जिसमें लगातार एक तक कपूर को टार्गेट किया जा रहा है कि वो तेजस्वी पिरकास के साथ में थोड़ा गलत कर रही हैं लेकिन पूरा माजरा हम आज आप लोगों के बीच में सेर करने जा रहे हैं दोस्तों आप लोगों से सिर्फ अनुरोध करना चाहूंगा कि गाइस प्लीज मेरे यूटूब चैनल को सस्क्राइब कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए तो आज हम बात करने जा रहे हैं सिंब बड़ा जगडा इन दोनों के बीच में चल रहा है क्योंकि आप लोगों को पता ही है कि महग चैल की फीज की कोई भी प्रोब्लम नहीं है वो अच्छे से काम कर रही हैं लेकिन एक्ता कपूर और महग चैल के बीच में जो एक्ता कपूर ने अपने फीज को लेकर एक बार वो घेरा है उन्होंने बताया है तेजस्वी पिरकास ने कि अगर उनकी फीस नहीं बड़ी तो वो इस सो को अलवीदा भी बोल सकती है क्योंकि महग चैल और एक ताकपूर के बीच में सब कुछ बॉंडिंग ठीक है लेकिन तेजस्वी पिरकास अपनी लगातार डिमांड कर रही है ऐसे में एक ताकपूर ने हिंट दिया है कि रूबीना दिलेग भी उनके पास में एक अल्टरनेट आप्सन अभी भी बाकी है जिसमें कि देखने दिल्चस्प होगा कि नागिन सीजन 6 की टी आरपी हमेशा से ही टॉप वन में रही है लेकिन अगर रूबीना प्रिभाब पढ़ेगा और टी आरपी कहां जाएगी लेकिन जल्दी ही सूत्रों के हवाले से खवर मिल रही है कि इन दोनों के बीच में जल्दी ही फाइनल होने जा रहा है क्योंकि आप लोगों को पता ही है कि तेजस्वी पिरकास हमेशा से ही अपने बादों के लिए जा जा रहा है नागिन सीजन 6 के अंदर दोस्तों मैं चाहता हूं वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और कॉमेंट जरूर करें